Hello friends, tasty food with Utkarsha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं उत्कर्षा और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं Black forest cake की recipe. और इस Cake को आप घर पर बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, बिना ओवन के, बिना माइक्रोवेव के। तो चलिए बिना देर किए इस Cake को बनाना शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस रेड से लिखे हुए सब्सक्राइब को टच कर लीजिए और इस बेल को टच करके लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। और मेरे चैनल की नेम को टच करके आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। यहाँ पे लिखे प्लेलिस्ट को टच कर लीजिए और यहाँ पे आपको मेरे चैनल पे बहुत सारी रेसिपीज़ मिल जाएंगी। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की आवश्यकता उसे आप पहले नोट कर लें। इसके लिए हमें चाहिए एक कप नमक और ये स्टैंड चाहिए। इसे मैंने कढ़ाई में बनाया है। आप सेम प्रोसेस आप कुकर के साथ भी कर सकते हैं, कुकर में भी इसी तरीके से बना सकते हैं। तो नमक को सबसे पहले अच्छे से फैला लें और कुकर में बना रहे हो तो ये विसल को निकाल दें और ये रबर लगे रहने दें और कुकर को ढक्कन को इस तरीके से यूज़ करनी हमें। तो सबसे पहले नमक को आप इस तरीके से फैला लें पूरी तरीके से और स्टैंड रखकर दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे प्री हीट होने के लिए रख दें। चाहे आप कुकर में बना रहे हो तो बस यही ध्यान रखना है कि विसल नहीं लगी हो और रबर लगी हो। और इस तरीके से कढ़ाई को मैंने ढक दिया है, उसी तरीके से कुकर के ढक्कन को भी लगा दें और दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे प्री हीट होने के लिए रख दें। अब हम एक बर्तन में मैदा ले लेंगे, चम्मच कोका पाउडर, ये मेरे हाफ बड़ी चम्मच है। ये मेज़रमेंट आप जो है इसमें ध्यान रखें बिल्कुल। आप आपके पास अगर मेज़रिंग स्पून हो तो उसे ही यूज़ करें। इस तरीके से लेवल कर दें। ये हाफ टेबल स्पून है मेरी, तो हमें कोका पाउडर चाहिए थ्री टेबल स्पून, तो थ्री टेबल स्पून हमें लेनी है कोका पाउडर। बिल्कुल हाथ से इसे लेवल करके ही लें, मेजरिंग इधर उधर नहीं होनी चाहिए, नहीं तो Cake के जो टेस्ट है वो बिगड़ सकती है। तो आप मेजरिंग स्पून ही यूज़ करें। हमें चाहिए बेकिंग पाउडर डेढ़ छोटी चम्मच। इसे मैंने पहले बेकिंग पाउडर को मैंने ले लिया था आधे छोटी चम्मच, ये एक छोटी चम्मच अभी मैंने डाला और आधे छोटे चम्मच मैंने डाल दिया था, जो वीडियो में स्किप हो गई दिखाना। अब हम लेंगे बेकिंग सोडा आधे छोटी चम्मच और इन सभी को अच्छे से हम छान लेंगे।
इसे मैंने छान लिया है। अब हम लेंगे मेल्टेड घी या बटर आप यूज़ करें, और उसमें हमें डालनी है चीनी को जो है वो मैंने पाउडर लिया है। चीनी को मैंने पहले ग्राइंड कर लिया है, उसके पाउडर बना लिया है। तो ये हमें चाहिए तीन बड़े चम्मच। मैं यहाँ पे घी यूज़ कर रही हूँ, मेल्टेड घी यूज़ कर रही हूँ, आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे चीनी के जो और चीनी के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लेनी, चीनी का पाउडर ही यूज़ करें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम इसमें डाल देंगे मिल्क मेड यानी कंडेंस्ड मिल्क, और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ी थोड़ी मात्रा में इसे डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। एक ही बार में आप पूरे पाउडर को नहीं डालें, इसे अच्छे से मिक्स करें। इसमें लम्स भी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अच्छे से डाल के हमें इसे मिक्स करनी है। इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा देती हूँ। अगर आप आप आपको ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ी सी गुनगुनी दूध या नॉर्मल पानी भी मिला सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अब जिसमें भी आपको बेक करना हो, ये एल्यूमिनियम या फिर इस टाइप के भी कंटेनर में आप यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें ही बेक कर रही हूँ Cake को। तो इसे अभी हम ग्रीस कर लेंगे। घी या बटर या रिफाइन से आप इसे ग्रीस कर लें अच्छे से, और फिर सूखे मैदे से इस पर डस्ट कर लें ताकि Cake जो है आसानी से निकल जाए। अब हम इसमें बैटर को डाल देंगे। अब एक बार इसे टैप कर लें ताकि जो है एयर बबल्स इसमें ना रहे। और ये जो प्री हीट हो रही थी हमारे दस मिनट के लिए जिसे मैंने रखा था, अब उसमें हम इसे डाल देंगे। बिल्कुल सावधानी से इसे रखनी है क्योंकि कढ़ाई जो है इस टाइम पे बहुत गर्म है। ये प्री हीट हो रही थी और इसे हम कवर करके लो फ्लेम पे बीस से पच्चीस मिनट तक बेक होने के लिए छोड़ देंगे। बीस से पच्चीस मिनट होने के बाद हम इसे एक बार चेक कर लेंगे।
आप इसे नाइफ़ से चेक कर लें या टूथपिक से भी चेक कर सकते हैं। ये बिल्कुल क्लीन आ रही है, ये देखिए बिल्कुल क्लीन आ रही है। अगर इस पर Cake अगर चिपक रही है तो Cake को और बेक होने दें। तो ये क्लीन आ रही है तो अब हम इसे निकाल लेंगे और ठंडे होने के लिए छोड़ देंगे।
अब हम शुगर सिरप तैयार करेंगे, जिसमें वन फोर्थ कप पानी और वन फोर्थ कप चीनी लिया है मैंने। इसे हम एक दो मिनट के लिए बॉईल होने देंगे और फिर गैस बंद करके इसे ठंडे होने के लिए रख देंगे। अब हम व्हिप क्रीम लेंगे और व्हिप क्रीम को यूज़ करने से पहले एक से डेढ़ डेढ़ घंटे पहले इसे निकाल लें और फिर यूज़ करें।
इसमें आइस क्रिस्टल्स नहीं होनी चाहिए, तो इसका ध्यान रखें। तो डेढ़ घंटे पहले आप इसे ज़रूर से निकाल लें फ्रिज से, फ्रीज़र से, और फिर यूज़ करें। सबसे पहले इसे हम बीट करना है तो हमें धीरे धीरे पहले हम बीट बीट करेंगे और उसके बाद इसकी स्पीड को बढ़ा देंगे।
अब हम व्हिप क्रीम को एक बार चेक करेंगे। ये देखिए आसानी से नीचे गिर जा रही है, व्हिप क्रीम आसानी से नीचे आ रही है, तो इसका मतलब है कि इसे और बीट करनी होगी। तो हम और बीट करेंगे इसे। अब ये देखिए ये नीचे नहीं आ रही है, व्हिप क्रीम जो है अब हमारी रेडी हो चुकी है। तो अब हम
अब हम ये Cake को लेंगे। ये बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। जब ठंडी हो जाए तभी आप इसे निकालें। इस तरीके से साइड से नाइफ से ऐसे कर लें ताकि Cake जो है बिल्कुल आसानी से निकल सके। अब हम एक प्लेट लेंगे और उस प्लेट में Cake को निकाल लेंगे इस तरीके से। ये देखिए Cake हमारे बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो गई है। Cake की बेस तो हमारी रेडी हो गई है। तो Cake बिल्कुल ठंडी हो जाए तभी इस प्रोसेस को आप करें, नहीं तो Cake जो है वो टूट सकती है। और अब हमें क्या करनी है, अभी हमें राउंड टेबल की ज़रूरत है। राउंड टेबल अगर घर में नहीं हो तो आप इस तरीके से कोई कंटेनर ले लें या बोल ले लें और उस पर एक बड़ी प्लेट को रख के छोटी प्लेट रख लें ताकि ये राउंड टेबल का ही काम करेगी। इस तरीके से आप राउंड उसे घुमा सकते हैं, इससे आपको आइसिंग करने में आसानी होगी। अब हमें Cake को कट करनी है बीच से। अगर आपको Cake को कट करने में डर लगता हो तो आप इस तरीके से दो Cake बना लें और फिर उसकी आइसिंग कर सकते हैं। Cake को कट करने में बिल्कुल सावधानी से कट करें। इस तरीके से हाथ से पहले हमें ऊपर से Cake को प्रेस करेंगे और बिल्कुल सावधानी से Cake को कट करनी है, ऐसे राउंड घुमाते हुए। ये देखिए, आप बिल्कुल इस प्रोसेस को ध्यान से देखें। ऐसे राउंड घुमाते हुए हाथ से ऊपर से प्रेस करते हुए Cake को हम कट कर लेंगे।
ये ऊपर नीचे कट नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल एक ही लेवल में Cake को कट करें। अगर आपको Cake, और ध्यान रखना है कि Cake टूटे नहीं, Cake कट करने में डर लग रहा हो तो आप इस तरीके से दो Cake बना सकते हैं। तो ये हमारे अच्छे से बिल्कुल Cake कट हो चुकी है। अब इसमें हम मैंने जो शुगर सिरप बनाया था उसे हम इस पर अब लगा लेंगे। इस पर शुगर सिरप डालना बहुत ही ज़रूरी है, इससे Cake अंदर से मीठी होगी। और अब इस पर हमें क्रीम लगानी है। क्रीम को बिल्कुल अच्छे तरीके से लगा लें, अच्छे से इसे पूरे फैलाते हुए ऊपर तक अच्छे से लगाएं क्रीम को। अब इस पर हम चेरी डाल देंगे। चेरी को मैंने कुछ चेरी को कट करके लिया है। और फिर ऊपर से हम Cake के दूसरे साइड्स को इस पर जो बेस को मैंने कट किया था उसे हम डाल देंगे। और ये जो जो ऊपर के जो पार्ट थे उसे मैं अंदर के साइड से रख रही हूँ। और फिर इस पर हम सेम चीज़ वही करेंगे, रिपीट करेंगे, शुगर सिरप डालेंगे और फिर क्रीम यूज़ करेंगे। इस पर क्रीम को अच्छी तरीके से फैला लें। अब हमें साइड से भी क्रीम को लगानी है तो अच्छे से क्रीम को ऊपर से डाल लें और फिर साइड में क्रीम को लगा लें। एक फ्लैट नाइफ़ है मेरे पास, तो फ्लैट फ्लैट नाइफ़ से मैं इसे लगा रही हूँ। साइड साइड में भी इसे लगा लें। फिर Cake को हमें क्रीम से कवर कर लेनी है। और ये हो चुकी है, पूरी कवर हो चुकी है क्रीम से। अब हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे सेट होने के लिए, और आधे घंटे बाद फिर हम इसे निकालेंगे। अब हमें जो डार्क चॉकलेट लिया था मैंने उसके हम कर्ल्स निकालेंगे। तो हम एक पिलर लेंगे और इस तरीके से डार्क चॉकलेट के कर्ल्स निकालेंगे। आधे घंटे बाद हम Cake को निकालेंगे और एक पाइपिंग बैग में क्रीम को फिल करके इस तरीके से डिज़ाइन बना लेंगे।
इस तरीके से मैंने साइड से डिज़ाइन बना लिया और ऊपर से हम फिर चेरी को डाल देंगे। इस तरीके से हम चेरी से डेकोरेट करेंगे और फिर बीच में हम जो डार्क चॉकलेट के जो कर्ड्स निकाले थे उसे हम डाल देंगे और इसे हमें साइड से भी लगानी है। साइड से भी चारों साइड से हमें इसे लगा लेनी है। ये सभी साइड से मैंने लगा लिया, बीच में भी इसे डाल दिया। अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए, अब मैं यहाँ पे आप चाहे तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं या फिर बीच में भी इस तरीके से क्रीम लगा के चेरी डाल सकते हैं, जैसे मन वैसे डेकोरेट करें आप। और ये Cake बनकर बिल्कुल ही रेडी है। Black forest cake घर पर बन गई आसानी से, बिना ओवन के, बिना माइक्रोवेव के। तो आप भी ट्राई करें इस Cake को बनाना। और मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली वालों के साथ। और मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मैं इसे Cake को कट करके नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड का आज बर्थडे है, तो ये Cake उन्हीं से ही कट करवानी है। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you.